Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे एंथिसन क्रीम के बारे में। तो हम सीखेंगे ये क्रीम के बेसिक USE के बारे में, साथ ही जानेंगे कौन से अलग-अलग मेडिकल कंडीशंस में ये क्रीम को USE की जाती है, साथ ही जानेंगे इस तरह किस तरह से ये अपना काम करती है और उसके SIDE EFFECTS क्या रहते हैं, कौन से कॉन्ट्राइंडिकेशंस रहेंगे ये क्रीम को USE करने पर। तो सीखते हैं आज के लेक्चर में एंथिसन क्रीम के बारे में। Expert lecture by Amar sir. Thank you for being PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस करिए study material, test series and disease and medicine related course PharmaRocks के ऐप ऊपर। तो अभी डाउनलोड करिए PHARMAROCKS और जहाँ पे सीखे मेडिसिन के बेसिक USE के बारे में, उनका dose, side effect and warning वगैरह के बारे में। तो study material, test series and video lectures के लिए जरूर से डाउनलोड करें PHARMAROCKS। एंड्रॉइड एप्लीकेशन जो है वो गूगल प्ले स्टोर पे है, Apple iPhone app on app store, link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो सबसे पहले समझिए एंथिसन क्रीम के बेसिक कॉन्सेप्ट के बारे में। तो ये क्रीम ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि जिनको हम कहते हैं एंटीहिस्टामाइंस, कि जैसे जो अलग-अलग एलर्जिक रिएक्शंस के अंदर एंटीहिस्टामाइन के टैबलेट्स वगैरह USE किए जाते हैं, वो एंटीहिस्टामाइन कंटेनिंग सिरप, सिरप वगैरह होती है। उसी तरह से ये जो क्रीम है उसके अंदर मेपायरामाइन मैलेट करके मेडिकेशन जो है वो अवेलेबल है, कि जो एक एंटीहिस्टामाइन मेडिकेशन है, और ये मेडिकेशन के कारण ही ये क्रीम को जो है वो एंटीहिस्टामाइन क्लास का जो है वो क्रीम हम कह सकते हैं। और ये H one receptor antagonist class की हम ड्रग कहेंगे कि जो, अ, इथिलीनामाइन डायमाइन डेरिवेटिव क्लास का ये मेडिकेशन है। कि यहाँ पे आप देखो एंथिसन क्रीम की हम बात करें तो खासकर ये मेडिकेशन रहती है two percent weight by weight की क्वांटिटी में रहती है। मेडिकेशन उसके अंदर आ गया ये मेपायरामाइन मैलेट, और उसके मैन्युफैक्चरर्स के बारे में हम देखें तो वो है सनोफी। तो सनोफी एवेंटिस जो है उसके मेन मैन्युफैक्चर है, और ये मेडिकेशन जो है वो फास्ट रिलीफ देती है इंसेक्ट बाइट से, स्टिंग्स एंड नेटल रेसेस से। तो उसके बारे में आगे हम समझते हैं। तो मैन्युफैक्चर जैसे मैंने आपको बताया कि सनोफी है, तो सनोफी एवेंटिस जो है वो एक फ्रेंच मल्टीनेशनल फार्मास्यूटिकल कंपनी की, जिसका जो हेडक्वार्टर्स है वो पेरिस के अंदर है, फ्रांस के अंदर। आगे समझे ये मेडिकेशन के बारे में, तो जो मेपायरामाइन मेलेट है वो है फर्स्ट जनरेशन एंटीहिस्टामाइन, और साइड में आप उसका केमिकल स्ट्रक्चर देख सकते हैं कि जो केमिस्ट्री का जो स्ट्रक्चर है मेपायरामाइन मेलेट का वो आप देख सकते हैं। फिर ये मेडिकेशन कैसे काम करती है, तो ये मेडिकेशन क्या करती है, जो नेचुरल सब्सटेंस रिलीज होता है जब भी कोई एलर्जिक रिएक्शंस डेवलप होते हैं बॉडी के ऊपर, कि जिसका नाम है हिस्टामाइन। तो हिस्टामाइन की जो एक्टिविटी है वो ये मेडिकेशन ब्लॉक करती है एच वन रिसेप्टर को ब्लॉक करके, और उसी के कारण उसको H one receptor antagonist medication भी कहा जाता है या फिर एच वन ब्लॉकर ड्रग भी कहा जाता है। और एलर्जिक रिएक्शंस को ये मेडिकेशन जो है वो खासकर ट्रीट करता है। तो ये मेडिकेशन जो है वो ओटीसी अवेलेबल होता है, ओवर द काउंटर, बिना प्रिस्क्रिप्शन आपको ये मेडिकेशंस मिल जाती है। और ये मेपायरामाइन मेलेट के कॉम्बिनेशन वाले दूसरे जो प्रोडक्ट होते हैं वो मेंस्ट्रुअल सिम्टम्स को भी ट्रीट करते हैं और साथों साथ कॉमन कोल्ड में इलाज में भी मेपायरामाइन मेलेट जो है वो कॉम्बिनेशन में USE होता है दूसरे एंटीहिस्टामाइंस के साथ। तो अब समझते हैं एंथिसन क्रीम के जो प्रॉपर USE समझे तो ये मेडिकेशन आपको रिलीफ देती है इंसेक्ट बाइट से, कि जब भी कोई इंसेक्ट का बाइट होता है तो इंसेक्ट बाइट के इलाज में ये क्रीम जो है आप वो अफेक्टेड एरिया पे लगा सकते हैं। कि जैसे कि आप यहाँ पे देखो कि यहाँ पे इंसेक्ट बाइट से इस तरह से स्वेलिंग या सूजन देखने को मिल रही है। उसी तरह से ये देखो कि समझो कि इंसेक्ट बाइट से इस तरह से लिप्स के ऊपर स्वेलिंग जैसा हो रहा है, सूजन देखने को मिल रही है, या फिर ऐसे रैशेस डेवलप हुए देखने को मिलते हैं। और जब इंसेक्ट बाइट होता है तो स्टिंग जैसा होता है, मतलब कि जिस जगह पे ये इंसेक्ट बाइट करता है वहाँ पे काफ़ी पेन वगैरह होना, जलन वगैरह महसूस होना, तो ये जब सिम्टम्स को जो है वो ये मेडिकेशन कम करता है और काफ़ी रिलीफ देता है पेशेंट को। फिर जो नेटल रैशेस जो होते हैं उसमें भी ये मेडिकेशन काफ़ी फ़ायदेमंद है। और ये क्या करता है कि जब भी आप ये क्रीम अप्लाई करते हैं अफेक्टेड एरिया के ऊपर तो ये क्या करेगा कि वहाँ पे जो पेन होता है उसको कम कर देगा, क्योंकि ये मेडिकेशन के अंदर साथों साथ जो लोकल एनेस्थेटिक जैसा भी इफेक्ट देता है मेपायरामाइन मेलेट, इचिंग कम करेगा और जो सूजन हो जाती है वो भी रिड्यूस कर देगा वो एरिया पे कि जहाँ पे इंसेक्ट ने बाइट किया है, जहाँ पे जलन जैसा हो रहा है, स्टिंग जैसा हो रहा है और नेटल रैशेस है। तो यहाँ पे आप देखो कि इस तरह से कई बार आप देखो कि जब भी इंसेक्ट बाइट करते हैं तो ये वाला पूरा एरिया आप देख सकते हैं कि जो रेडनेस देखने को मिल रही है, फिर ये वाले पोर्शन में सूजन ज़्यादा है, फिर यहाँ पे भी छोटे छोटे ऐसे दाने जैसा हो गया कि जहाँ पे इन्फ्लेमेशन जैसा हो गया है और वहाँ पे फिर आपको पेन वगैरह भी होता है, जलन भी होती है। तो इस जगह पे एंथिसन जो क्रीम है वो पर्सन अप्लाई कर सकता है। फिर इस तरह से जो ये नेटल रैशेस जैसा देखने को मिलता है, तो वो भी उसके भी इलाज में USE की जाती है। और जब रैशेस जैसे डेवलप होते हैं इस तरह से तो भी ये मेडिकेशन जो है वो आप USE कर सकते हैं कि जैसे कि ये मॉस्किटो बाइट से भी कई बार आपके इस तरह के देखने को मिलते हैं एलर्जिक रिएक्शंस, और ये एलर्जिक रिएक्शंस और ज़्यादा ख़राब हो रही है, ठीक नहीं हो रही है, तो उस वक्त एंथिसन क्रीम जो है वो USE की जाती है कि डायरेक्टली वो अफेक्टेड एरिया पे जो है वो टॉपिकली लगाई जाती है कि जहाँ पे वो अपनी लोकल एक्शन देता है डायरेक्टली, और ये जो सूजन है, पेन है, ईचिंग है और रेडनेस वगैरह को ये मेडिकेशन कम करता है। आगे देखिए उसके SIDE EFFECTS, तो एंथिसन क्रीम के SIDE EFFECTS क्या होते हैं, तो ये मेडिकेशन के अंदर कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट है जैसे कि सीटोस्टेरल अल्कोहल इसके अंदर ऐड है, कैस्टर ऑयल ऐड किया होता है और मिथाइल हाइड्रोक्सीबेंजोइट। तो अगर समझो कि आपको ये इंग्रेडिएंट्स की एलर्जी है या फिर मेपारामाइन मेलेट की आपको एलर्जी है, तो उसके कारण आपको क्या होगा कि इस तरह के रिएक्शन आपकी स्किन ऊपर हो सकते हैं कि अगर आपको एलर्जी है, कि जैसे कि जिसको हम कहते हैं कॉन्टैक्ट डर्मेटाइटिस की कंडीशन कहा जाता है कि कॉन्टैक्ट के कारण होने वाला एक स्किन डिसीज़। तो ये साइड इफ़ेक्ट तब भी होते हैं कि जब आपको ये इंग्रेडिएंट्स की एलर्जी है कि आपको सीटोस्टेरल अल्कोहल की एलर्जी हो जाती है, मिथाइल हाइड्रोक्सीबेंजोइट की आपको एलर्जी हो जाती है, कैस्टर ऑयल से एलर्जी हो जाती है, या फिर आपको जो है वो मेपायरामाइन मैलेट से भी एलर्जी है तो भी ये प्रॉब्लम होगा। फिर वहाँ पे स्किन पे रेडनेस हो सकती है, स्वेलिंग एंड ईचिंग भी हो सकती है और पेन और बर्निंग सेंसेशन। तो ये उन्हीं लोगों को होता है कि जिनको ये इंग्रेडिएंट्स की होती है एलर्जी। तो जिनको एलर्जी हो जाती है ये सब इंग्रेडिएंट्स से, तो उनको ये एंथिसन क्रीम को USE नहीं करनी चाहिए। और उसके कॉन्ट्रा इंडिकेशंस देखें तो जब भी आप ये क्रीम लगाने के बाद इससे कोई एलर्जिक रिएक्शंस फील करते हैं कि आपकी इचिंग जो है वो बढ़ रही है, कि स्पेशली इचिंग या फिर जो जलन होती है, रेडनेस होता है, स्वेलिंग कम करने के लिए ये क्रीम USE किया जाता है, बट ये लगाने के बाद आपके कंडीशंस और ज़्यादा ख़राब हो रही है, तो इसका मतलब ये है कि आपको हाइपर सेंसिटिविटी है ये मेडिकेशन की, कि जिसको अति संवेदनशीलता कहा जाता है कि कई बार बहुत सारे लोगों को स्किन जो है वो सेंसिटिव होती है, जिसके कारण इस तरह के क्रीम लगाने से उनको हाइपर सेंसिटिविटी हो जाती है, तो उन लोगों को क्रीम USE नहीं करनी है ये। फिर आपकी स्किन एब्रेसिव है कि जिसको अपघर्षण त्वचा कहा जाता है, वो लोग भी USE ना करें। या फिर ऐसे लोग कि जिनकी त्वचा जो है वो धूप से जली हुई है, कि जिसको सनबर्न स्किन कहा जाता है, कि अगर आपकी त्वचा जो जल चुकी है वो भी धूप से, कि कई बार सनलाइट के एक्सपोज से कई बार जो त्वचा है वो थोड़ी जल गई है ऐसा लगता है, वहाँ पे फिर वो डैमेज होती है, तो वहाँ पे ये क्रीम लगानी नहीं होती, वहाँ पे आप दूसरे जो है वो मेडिकेशंस USE कर सकते हैं। बट एंथिसन क्रीम के ये सब कंडीशन आएंगे कॉन्ट्रा इंडिकेशन से कि अगर आपको ये सब फील होता है तो एंथिसन क्रीम को USE नहीं करनी चाहिए।
तो ये था हमारा special VIDEO LECTURE ANTHISAN CREAM के बारे में। तो मेडिसिन्स की जानकारी के लिए ज्वाइन करें PHARMAROCKS के अंदर मेडिसिन कोर्स की, जो PHARMAROCKS की मोबाइल ऐप के ऊपर अवेलेबल है। तो वहाँ पे आप सीख पाएंगे मेडिसिन के बेसिक USE, उनके DOSE, SIDE EFFECTS, वार्निंग्स क्या रहते हैं, कॉन्ट्रा इंडिकेशंस क्या रहते हैं, और लेक्चर्स के पीडीएफ, पीपीटी वगैरह सब एक्सेस करिए अफोर्डेबल प्राइस में। तो डाउनलोड करिए app PHARMAROCKS। Android user Android app download कर पाएंगे, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। So good luck and all the best. तो लेक्चर नोट्स के लिए डाउनलोड करिए PHARMAROCKS, ये नंबर पे आप व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। तो study material, TEST SERIES and VIDEO LECTURE के लिए डाउनलोड करिए PHARMAROCKS। Android user Android app download करें, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से। लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Good luck and all the best.